आप सभी का PMS Knowledge Plus channel पर हार्दिक स्वागत है। हमारा आज का टॉपिक है अक्षांश एवं देशांतर। जब भी हम भूगोल की शुरुआत करते हैं तो इन्हीं अक्षांश एवं देशांतर से करते हैं। तो देखो, ये जो अक्षांश एवं देशांतर रेखाएं हैं, ये सारी की सारी काल्पनिक रेखाएं हैं या फिर आवासीय रेखाएं हैं, ठीक है। तो अब क्या है कि हम देखते हैं डिटेल से इस टॉपिक को अक्षांश एवं देशांतर की। तो स्टार्ट करते हैं हम हमारी वीडियो। अब देखो, आपको अक्षांश एवं देशांतर रेखाएं दिखाई दे रही होंगी इस चित्र में। तो ये क्यों है और ये रेखाएं क्यों खींची गई हैं? तो ये रेखाएं पृथ्वी पर खींचने का सिर्फ यही कारण है कि हमें क्या पता चल जाए किसी भी जगह की स्थिति के बारे में अगर हमें पता लगाना है, किसी भी जगह की लोकेशन के बारे में अगर हमें पता करना है तो हम इन रेखाओं के माध्यम से कर सकते हैं, ठीक है। तो ये जो है ये हमारी पृथ्वी पे रेखाएं नहीं हैं, ये सिर्फ हमने काल्पनिक तरीके से बनाई गई हैं, ठीक है। हमने हमारी ज़रूरत के अकॉर्डिंग इनको बनाया है, ठीक है, ताकि हम क्या कर सकें, किसी भी जगह की स्थिति के बारे में पता कर पाएँ। तो बात करते हैं अक्षांश एवं देशांतर की विस्तार रूप में। तो देखो बच्चों कि ये जो अक्षांश है, अक्षांश है क्या, ठीक है। तो अक्षांश सिर्फ इतना ही है कि पृथ्वी के केंद्र, ये देखो अगर मैंने कोई ग्लोब ड्रॉ कर लिया, ठीक है, पृथ्वी के केंद्र से कोणीय दूरी बनाते हुए भूमध्य रेखा को आधार मानकर, ठीक है, अभी मैंने क्या बोला, मैंने रिपीट कर देती हूँ कि पृथ्वी के केंद्र से कोणीय दूरी बनाते हुए भूमध्य रेखा को आधार मानकर इन लाइंस को खींचते हैं, तो इन रेखाओं को हम अक्षांश रेखाएं बोल देते हैं। मतलब क्या था कि जितना भी मैंने बोला, मैं अभी आपको थोड़ा और समझा देती हूँ डिटेल से कि मैंने अगर ये ग्लोब बना लिया और ये मेरी जो ज़ीरो डिग्री की लाइन है ये कहाँ से जाती है, ये मेरी भूमध्य रेखा से जा रही है, ठीक है। ज़ीरो डिग्री जो लाइन है ये क्या है, इसी को हम भूमध्य रेखा बोलते हैं। इसी को हम क्या मान रहे हैं, आधार मान रहे हैं अक्षांश को बनाने के लिए। इस पर मैंने क्या कर दिया, एक कोण बना दिया। कोण बनाते हुए मैंने क्या कर दिया, इस लाइन के समानांतर एक और लाइन जो है खींच दी। इसी लाइन को क्या कहा गया है, इसी लाइन को अक्षांश बोला गया है। समझ आ गया बच्चों अक्षांश। तो अब बात करते हैं देशांतर की।
कि देशांतर क्या है। तो देखो हमारे क्या है, हमने जब ये ग्लोब बना लिया तो यहाँ पर दो ऐसे बिंदु हैं जो फिक्स हैं, ठीक है। जो दो हमारे जो ध्रुव है वो क्या है, निश्चित है, वो चेंज नहीं होते। क्या, कौन से ध्रुव है वो? एक तो है उत्तरी ध्रुव और एक है दक्षिणी ध्रुव, ठीक है। एक तो है उत्तरी ध्रुव और एक है हमारा दक्षिणी ध्रुव। ये जो जीरो डिग्री की क्या हो गई हमारे पास, भूमध्य रेखा हो गई। अब मैं क्या कर रही हूँ, अब मेरे को ये बोलना है कि दोनों ध्रुवों को मिलाने वाली, ठीक है, दोनों ध्रुवों को ये जो रेखा मिला रही है, इसी काल्पनिक रेखा को क्या कहा जाता है, इसी काल्पनिक रेखा को देशांतर कहा जाता है। मैं फिर से बोल देती हूँ कि ये जो दोनों ध्रुव हैं, उत्तरी ध्रुव एवं दक्षिणी ध्रुव को मिलाने वाली रेखा को क्या कहा जाता है, इसे देशांतर कहा जाता है। तो ये तो था स्टूडेंट्स बेसिक सा परिचय अक्षांश एवं देशांतर का। अब हम विस्तार रूप से बात करते हैं अक्षांश एवं देशांतर पर। तो चलिए चलते हैं हम हमारी वीडियो की तरफ। ठीक है, तो यहाँ जो आपको स्क्रीन पे शो हो रहा है, यहाँ पे डिफाइन लिखी हुई है, परिभाषा लिखी गई है किसकी, अक्षांश रेखाओं की एवं देशांतर रेखाओं की। तो यहाँ से आप क्या कर सकते हैं, लिख सकते हैं, नोट्स बना सकते हैं जैसे जैसे मैं आपको बोल रही हूँ। तो स्टार्ट करते हैं हम हमारा अक्षांश का परिभाषा और महत्वपूर्ण परिचय। देखो बच्चों, जैसे मैंने अभी आपसे बात करी थी कि जो अक्षांश है, अक्षांश कैसे था कि ये मैंने क्या बना लिया, ग्लोब बना लिया, ठीक है, पृथ्वी बना ली। पृथ्वी का क्या है, एक केंद्र है, ठीक है, पृथ्वी का क्या है, एक केंद्र है। अब आप सभी को पता है कि पृथ्वी क्या है, गोल है, ठीक है, तो पृथ्वी का कोई हमें छोर तो मिलेगा नहीं, ठीक है, लेकिन जो पृथ्वी के ऐसे दो बिंदु हैं जो क्या है, निश्चित है, जो बदलते नहीं हैं, ठीक है। एक बिंदु तो है उत्तरी ध्रुव और दूसरा बिंदु है दक्षिणी ध्रुव, ठीक है। तो अब क्या है, इनके जो बीचों बीच एक लाइन गुजरती है पृथ्वी के केंद्र से, जिसे हम क्या बोलते हैं, भूमध्य रेखा बोलते हैं, ठीक है, या फिर क्या बोलते हैं, इक्वेटर बोलते हैं, जिसका मान क्या है, जीरो डिग्री रेखा, ठीक है बच्चों। अब जो हमने ये लाइन खींची है केंद्र से गुजरते हुए, ये लाइन, ये भूमध्य रेखा क्या करेगी, पृथ्वी को दो समान भागों में विभाजित कर देगी, ठीक है। ये बीचों बीच से जा रही है और ये क्या कर रही है, ये पृथ्वी को दो समान भागों में बांट रही है और इसका नाम क्या है, इसका नाम है भूमध्य। अब इसका मतलब समझ लेते हैं तो आपको और आसानी हो जाएगी। भू का मतलब होता है पृथ्वी, मध्य का मतलब होता है बीचों बीच। तो ये रेखा क्या करती है, पृथ्वी के बीचों बीच से गुजरती है, ठीक है। और अब क्या है, हम हमारे जो अक्षांश बनाएंगे वो इसी रेखा को बेसलाइन मानकर, इस रेखा को आधार मानकर ही हमारे अक्षांश जो है बनाएंगे, ठीक है। अब और ये रेखा क्या करती है, ये हमारे उत्तर एवं दक्षिण को बांट देती है। जब ये रेखा हमारे उत्तर एवं दक्षिण क्षेत्र को बांट देती है तो क्या बोला जाता है उत्तर के क्षेत्रों को, तो बोला जाता है उत्तर के क्षेत्रों को उत्तरी गोलार्ध, ठीक है। और दक्षिण के क्षेत्रों को क्या बोला जाएगा, दक्षिण गोलार्ध, ठीक है। तो ये हो गया हमारे पास दक्षिण गोलार्ध और ये वाला हिस्सा है हमारे पास उत्तरी गोलार्ध। उत्तरी गोलार्ध मतलब नॉर्दर्न हेमिस्फीयर और दक्षिणी गोलार्ध मतलब साउदर्न हेमिस्फीयर, ठीक है। तो इतना आपको समझ आ गया होगा। अभी जो हमारा आधा गोला है, इसी आधे गोले की मैं बात कर रही हूँ। मैं आपको थोड़ा सा फिर बता देती हूँ कि मैंने अभी आपको ये बताया है कि ये जो आधा गोला बन रहा है इसे हम बोलेंगे उत्तरी गोलार्ध और नीचे का जो आधा गोला है इसे हम क्या बोलेंगे, दक्षिणी गोलार्ध, ठीक है। तो अब हम बनाते हैं हमारी अक्षांश रेखाओं को। तो ये मैंने क्या बना लिया, मैं वापस क्या कर लेती हूँ, ग्लोब बना लेती हूँ। ये मैंने ग्लोब बना लिया, बीच में पृथ्वी का एक केंद्र बना लिया और ज़ीरो डिग्री यहाँ से रेखा जो है बीचों बीच से जा रही है। इस रेखा को भूमध्य रेखा बता दिया मैंने, ठीक है। तो अब हमने क्या किया है, इस रेखा को मैंने बेस मान लिया, ठीक है। तो हम शुरू करते हैं एक डिग्री का कोण बनाना, ठीक है। तो मैं क्या करती हूँ, मैंने यहाँ पर एक डिग्री का जो है कोण बना लिया। जब मैंने यहाँ पर एक डिग्री का कोण बना लिया, ठीक है, कोण बनाकर मैं क्या करूँगी, इस भूमध्य रेखा के समांतर एक और रेखा खींच दूंगी। इसी रेखा को क्या कहा जाएगा, इसी रेखा को एक डिग्री अक्षांश रेखा बोला जाएगा। समझ आ गया कि मैंने क्या किया। फिर बता देती हूँ कि एक ग्लोब बनाया, ठीक है, बीच में केंद्र बना दिया, यहाँ से एक लाइन गुजरी जो क्या है भूमध्य रेखा। इस भूमध्य रेखा को आधार मानकर मैंने एक डिग्री का कोण बनाया, एक डिग्री का कोण बनाकर इसके समांतर जो एक रेखा है वो खींच दी। अब यही रेखा क्या बन गई, मेरा एक डिग्री अक्षांश बन गया, ठीक है। अब और क्या कैसे बनेंगी रेखाएं, और भी आगे भी रेखाएं क्या है बनती रहेंगी। कैसे, दो डिग्री जो अक्षांश है वो भी मैं बना लूंगी, ठीक है। दो डिग्री अक्षांश भी मैंने हमारी भूमध्य रेखा को आधार मानकर बना लिया, ठीक है। तो ये जो सारी समांतर रेखाएं जो है आपके सामने बन गई। ये देखो बच्चों, यहाँ पर बना रखा है मैंने, ये भूमध्य रेखा हो गई, ये एक डिग्री का कोण बना लिया, फिर एक समांतर रेखा बना दी।
ठीक है, तो अब क्या है, इन्हीं रेखाओं को जब हम बनाते रहेंगे तो हमारे पास ये जो है, ये जो है हमारा चित्र बनकर आ जाएगा। ठीक है, तो मैंने काफ़ी सारे क्या बना दिए, अक्षांश बना दिए। अब ये मैंने उत्तरी गोलार्ध में बनाए हैं, तो ये सारे कौन से अक्षांश हो गए, उत्तरी गोलार्ध के अक्षांश हो गए। तो अब मेरा आपसे सवाल ये है कि ये तो मैंने सारे उत्तर के अक्षांश बना दिए, अब ये जो उत्तर के अक्षांश हैं इनकी अधिकतम संख्या कितनी हो सकती है, यानी कि उत्तरी गोलार्ध में कितने अक्षांश बनाए जा सकते हैं, तो कितने अक्षांश हो जाएंगे, तो उत्तरी गोलार्ध में कुल नब्बे अक्षांश जो है वो मैंने क्या कर दिए, बना सकते हैं और बनाते हैं। ठीक है, नब्बे अक्षांश बनाते हैं। ये तो बात थी हमारी उत्तरी गोलार्ध की। अब बात करते हैं दक्षिणी गोलार्ध की। दक्षिणी गोलार्ध में भी हम इसी तरह क्या करेंगे, एक डिग्री का जो एंगल है वो बनाते जाएंगे और इसी तरह नब्बे अक्षांश दक्षिणी गोलार्ध में भी बना देंगे। उसकी भी मैं आपको पिक्चर दिखा देती हूँ। ये आपके पास क्या है, एक चित्र है जिसमें उत्तरी गोलार्ध में भी नब्बे अक्षांश बनाए हैं हमने और दक्षिणी गोलार्ध में भी कुल कितने अक्षांश बना दिए, नब्बे अक्षांश बना दिए। अब आपके सामने एक प्रश्न आ जाएगा सीधा तौर पे कि कुल अक्षांशों की संख्या बताइए, तो कुल कितने अक्षांश बनेंगे। तो मैंने आपको बता दिया था कि उत्तरी गोलार्ध में नब्बे अक्षांश बने हैं, दक्षिणी गोलार्ध में भी नब्बे अक्षांश बने हैं। ठीक है, तो इस हिसाब से तो आप कहोगे मैम वन एट्टी अक्षांश हो गए, लेकिन ये गलत है। ये कितने अक्षांश होंगे, ये जो मेरी ज़ीरो डिग्री की जो ये भूमध्य रेखा है ये भी तो क्या है, ये भी तो एक अक्षांश है। ठीक है, तो ये जो हमारा अक्षांश है इसे भी हम जोड़ देंगे, ये भी एक रेखा है, तो एक सौ अस्सी में एक जोड़े तो कुल अक्षांश की कितनी संख्या आ जाएगी, एक सौ इक्यासी। तो हमारे पास अक्षांशों की संख्या हो गई एक सौ इक्यासी। लेकिन अगर आपसे पूछ लिया जाए कि अक्षांश रेखाओं की संख्या बताइए, ये तो हमने अक्षांशों की संख्या बताई है। फिर से मैं आपको क्वेश्चन बता देती हूँ कि मैंने आपको पहले बताया अक्षांशों की संख्या, अक्षांशों की संख्या कितनी होगी, 181 हो गई, क्योंकि 90 अक्षांश उत्तरी गोलार्ध में बने, 90 दक्षिणी में और एक हमारी भूमध्य रेखा हो गई। तो ये तो है कुल अक्षांशों की संख्या। अब मैंने आपसे पूछा है कि अक्षांश रेखाओं की संख्या बताइए, किसकी संख्या बतानी है, अक्षांश रेखाओं की संख्या मैंने अब आपसे पूछ ली है। तो अक्षांश रेखाओं की क्या संख्या होगी इसे आप सोचिए। ये बहुत ही ज़्यादा इम्पोर्टेंट जो है प्रश्न है, बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण प्रश्न है। सोचिए थोड़ा कितनी होगी।
तो मैं आपको फिर से क्या है, उसी मेरे चित्र पे ले चलती हूँ। ये हम चित्र पे आ गए हैं, ठीक है, जहाँ पर हमने 90 अक्षांश उत्तर में 90 दक्षिण में बनाए थे। अब बाकी तो हमारे पास 90 और 90 अक्षांश बन गए, टोटल अक्षांशों की संख्या भी हमें पता चल गई एक सौ इक्यासी आ गई, ठीक है। लेकिन जो ये हमारे ध्रुव हैं, ठीक है, ये जो हमारे ध्रुव है उत्तर में और दक्षिण में, यहाँ तो हमने क्या है कोई भी रेखा नहीं खींची है ना, ठीक है। ये ऐसे अक्षांश है जहाँ पर जो है रेखा नहीं बनती, ना ही नब्बे उत्तर वाले पे बनती है, ना ही नब्बे दक्षिण वाले पे बनती है। तो एक सौ इक्यासी में से अगर मैं इन दोनों को माइनस कर दूं तो मेरे पास कितनी आ जाएगी अक्षांशों की संख्या, तो आ जाएगी वन सेवेंटी नाइन, ठीक है। तो मेरे पास अगर पूछ लिया जाए अक्षांश रेखाओं की कितनी संख्या है तो 179 है, क्योंकि क्या है कि यहाँ पर जो नब्बे नब्बे के जो ये नब्बे नॉर्थ का यानी कि नब्बे उत्तर का और नब्बे साउथ का, ठीक है, यहाँ पर क्या है अक्षांश बिंदु बन, बनाते हैं, ठीक है, लेकिन ये क्या है रेखा नहीं बना रहे हैं यहाँ पे। जब रेखा नहीं बनेगी तो क्या होगा, एक सौ इक्यासी में से दो माइनस कर दिया तो हमारे पास अक्षांश रेखाओं की कुल संख्या आ गई 179। तो मेरे को लगता है आपको ये क्लियर हो गया होगा। अब बात कर लेते हैं कि अक्षांश की अगर हमें एक लाइन में परिभाषा देनी हो तो क्या देंगे, तो हम एक लाइन में परिभाषा देनी हो तो हम ये दे सकते हैं कि भूमध्य रेखा के समांतर रेखाओं को अक्षांश रेखाएँ कहते हैं, ठीक है। अब हम कुछ बात कर लेते हैं अक्षांश रेखाओं के बारे में, थोड़ी और जो है अच्छी जो और जो महत्वपूर्ण बातें हैं उन पे मैं विस्तार पूर्वक चर्चा आपके साथ कर लेती हूँ। अक्षांश रेखाओं के मध्य दूरी एक समान होती है। अभी मैंने आपको यहाँ पे पिक्चर दिखाई है, तो इनके जो मध्य दूरी है ना, इनके बीच में अक्षांश रेखाओं के बीच में, तो ये क्या है समानांतर है, ये क्या है बराबर है, ठीक है। समझ आ गया कि हम मैंने आपको ये बताया है कि अक्षांश रेखाओं के बीच की जो दूरी होती है ना वो समान होती है, और इनके बीच की जैसे दो जो मेरे अक्षांश बन रहे हैं इनके बीच की जो दूरी कितनी है, तो वो एक डिग्री जो है इनके बीच की दूरी आ गई। अब अगर कोई मुझसे पूछे कि एक डिग्री का मान कितना होता है, तो एक डिग्री का मान होता है बच्चों 111 किलोमीटर, ठीक है। तो अगर बात आपसे पूछ ली जाए कि एक दो अक्षांशों के बीच की मध्य की दूरी कितनी होगी, तो वो होगा एक डिग्री। अगर सीधा बोले कि अक्षांशों के बीच की मध्य दूरी हम किलोमीटर में बतानी है तो हम बता सकते हैं 111 किलोमीटर का जो है दूरी होगी दो अक्षांशों अक्षांश रेखाओं के मध्य।
अब एक और महत्वपूर्ण जो बात है मैं आपको बता देती हूँ कि जैसे मैंने यहाँ पर रेखाएं बना रखी हैं, ठीक है। अब ये जो रेखाएं बना दी ये मेरी क्या है, दो मैंने अक्षांश बना रखे हैं। अब ये जो मध्य का जो इसका भाग होगा इसको क्या बोलते हैं, इसको बोलते हैं बच्चों कटिबंध, ठीक है। दो अक्षांश रेखाओं के जो मध्य का भाग है उसे हम क्या बोल देंगे, कटिबंध बोल देंगे। इतना भी आपको समझ आ गया होगा। कटिबंध को हम अंग्रेजी में बेल्ट बोलते हैं। कटिबंध को हम अंग्रेजी में क्या बोल देते हैं, बेल्ट बोल देते हैं। अब एक और प्रश्न मैं आपसे पूछना चाहूँगी कि अगर मैं आपसे पूछूं कि गुरुत्वाकर्षण जो बल है सर्वाधिक कहाँ होता है, आपको बताना है कि जो गुरुत्वाकर्षण बल है वो सर्वाधिक कहाँ होता है, ध्रुव पर या फिर भूमध्य रेखा पर। ये आपके दो ऑप्शन हो गए कि गुरुत्वाकर्षण जो बल है, ग्रेविटेशनल फोर्स है, सबसे ज़्यादा कहाँ पर होता है, ध्रुवों पर होता है या फिर भूमध्य रेखा पर होता है। सोचिए। तो इसका आंसर मैं आपको बता देती हूँ कि गुरुत्वाकर्षण जो बल है वो सर्वाधिक कहाँ पर होता है, तो गुरुत्वाकर्षण बल सर्वाधिक ध्रुवों पर होता है, भूमध्य रेखा पर नहीं होता। ठीक है, अब एक दो चीज़ें और बची हैं अक्षांशों के बारे में, वो मैं आपको बता देती हूँ। अब भूमध्य रेखा के बारे में एक अमेजिंग सा क्या है, एक अमेजिंग सा फैक्ट है, वो आपको पता होना चाहिए कि जो ये भूमध्य रेखा होती है, ठीक है, इसमें जो साल भर दिन और रात होते हैं वो बराबर होते हैं। ठीक है, बराबर क्यों होते हैं, क्योंकि साल में जो सूर्य की किरणें पड़ती हैं ना इस पे, वो किस दिश कैसे पड़ती हैं, तो वो लंबवत पड़ती हैं। ठीक है, भूमध्य रेखा पर साल भर दिन और रात बराबर होते हैं, क्योंकि साल भर सूर्य की रेखाएं यहाँ पर सूर्य की किरणें लंबवत पड़ती हैं। इतना आपको समझ आ गया होगा। अब एक और चीज़ जो है मैं आपको बता देती हूँ कि जो सभी अक्षांश होते हैं ना बच्चों, यहाँ पर हमने बात करी थी कि सारे अक्षांश होते हैं वो किस शेप में मान सकते हैं, तो वो क्या होते हैं, वो वृत्ताकार होती हैं। ठीक है, तो सभी अक्षांश जो रेखाएं हैं वो क्या होती हैं, वृत्ताकार होती हैं। अब आपसे क्वेश्चन यहाँ से भी बन जाएगा कि सबसे बड़ा वृत्त कौन सा होगा, सबसे बड़ा वृत्त कौन सा होगा। तो ये देखो यहाँ पर जो है वृत्त बनेगा, ठीक है, यहाँ पर जो वृत्त बनेगा उसे हम क्या बोल देंगे, सोचिए। देखिए एक तो यहाँ पर वृत्त बनेंगे और एक यहाँ पर हमारा वृत्त बनेगा, क्योंकि मैंने आपको बताया है कि जो अक्षांश रेखाएं हैं वो वृत्ताकार हैं। तो जो यहाँ ध्रुवों पर जो वृत्त बनेगा उसे हम बोलेंगे ध्रुवीय वृत्त। ठीक है, जो ध्रुवों पर हमारे पास वृत्त बन रहा है उसे हम कहेंगे ध्रुवीय वृत्त। और जो हमारा यहाँ पर भूमध्य रेखा पर जो हमारे पास वृत्त बन रहा है, इसे हम बोलेंगे विषुवतीय वृत्त। क्या बोलेंगे? विषुवतीय वृत्त। तो इतना आपको आज का टॉपिक समझ आ गया होगा। कल हम बात करेंगे कुछ महत्वपूर्ण अक्षांश रेखाओं पर, ठीक है। कौन सी कौन सी रेखा होती है, जैसे कर्क रेखा, मकर रेखा, जो दूसरे हमारे जो महत्वपूर्ण अक्षांश बचे हैं उन पे भी बात करेंगे, ठीक है। और देशांतर पे भी जो और कोई बात होगी इम्पोर्टेंट वो मैं आपके साथ डिस्कस करूंगी, ठीक है बच्चों। मिलते हैं कल की क्लास में।